अस्सलाम उलेकुमी? मैं दोस्तो आज में आपको आपको जो है वह वरडॉनेय कलीपर की मैजर्मेंन का तरीका कार और शिकाओंगा किस जी से इसको मैजर किया जाती है यह मेरे पस एक यह वरेटर्जोंेयर सेला जो है scale कि यह का लोक है यह इसको जो है वह आउट डायमिटर को चेक करने के लिए यह इन्र को चेक करने के लिए और यह जो है यह टेप को चेक करने के कि पर पर नीचे वाली स्केल की जीरो की लैन को उपर वाले मेन स्केल की जीरो लैन से मेच करेंगे बिल्कुल कि अब हम स्कूर मेजर करते हैं किसी दिसको ही मेर पस एक नट है इसका आउटर कि बिशंयुर में ज्रजएयार्स के फिकल को नहisti है तो उसके लिए मिनगे में किया मैं सुझाब कर छोक करते शथिंगा दो हम उसको यहां से लॉक्त करेंगे इसको यहां कोraitungे आज़ें भाँ हम झाल दिया हम से इसके बाद हम इसकी काउंटिंग करते हैं तो अगर आप देखें तो जीरो से लेफ्ट साइट की तरफ जो हो कितनी रोज बनती है उसको अन्ने काउंट करना है यह यानि के अगर एक से यह दस तक है तो यह दस और जीरो से यहां पर अन्ने काउंट करना है तो यह एक दो और दस नहीं कि ये 12 mm हो गया है तो हम ये बुक में लिख लेंगे 12 mm ये 12 mm हो गया है ठीक है इसका लीस काउंट जो है वो 0.05 mm है तो अब हम जो है वो पॉंट के बाद की वेलिव कल्कुलेट करते हैं तो अगर आप देखें तो जीरो से राइड साइड की तरफ कौन सी रो जो है वो मेच कर रही है देखें तो यह साथ की रो है वो बिलकुल उससे बिलकुल 100% मेच कर रही है तो हम साथ के लेट साइड के रोस को जो है वो काउंट करेंगे अगें तो यह बनती है एक दो तीन 5 6 7 7read 9 10 11 12 13 13 रोस बनती है जीरो काम नहीं काउंट करेंगे और यहांसे भी जबह वह साथ के साथ के बाद की करेंगे तो भीजेत है तेब वनी तो यह मों का लेते हैं Может लेते हैं निलिए से तेयर अब अब जो है वह तेबानों जो है वो है कैलकूलेटर की मदर्च से इसका अंतर निकालेंगे घ्मट की इसमय में से आप दोफर दैज्ट साल जबाए हो जीरो पॉइंट जीरो फाइफ ठीक है तो यह आ गया तो इसका मतलब यह हुआ कि यह इसका जो आउटर मेजर्मेंट पॉइंट है वह है जीरो पॉइंट सिक्स वाइफ यह आउटर डायमीटर हमने इसका चेक कर लिए अधिक है अब हम जो है वो इसका इनर पार्ट चेक करेंगे इसको क्या करेंगे इसको इसका लोग खुला और इसका इस तरीके से अन्द लेगे गए और यह तो बिल्कुल फिक्स आ गया तो फिर इसको भी इसी तरीके से लोग कर देंगे और इसको निकाल देंगे तरीके से ठीक है और फिर हमने इसको क्यलिक्वेट करना स्टार्ट करते हैं इसको कि यह अगर आप देखें तो यह कितना बना कि दसके बाद एक दो इन चार पांट शे इस जीरो के इस तरह हमने रिकांट करना है तो एक दो तीन चार पांट शे साथ आठ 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 और दस यानिके यह अठारा कि एम हो गया इसका ठीक है अब हम जाए इसका पॉइंट के बाद वाली के लिए काउंट करते हैं तो वह आ रही है अब जीरो के बाद अगर राइट सेट पर आप देखें तो कौन सी और वह से मेच कर रही है बिल्कुल कि एक बिल्कुल मेच कर रहा है अगर आप देखें तो एक की रो बिल्कुल उसके साथ मेच कर रही है तो हम काउंट करेंगे एक की लेफ्ट साइट की रोस को तो वह बनती है एक दो ती ठीक है नहीं सोरी एक के बाद जो कर लेफ्ट एट पर देखें तो एक रो बनती है तो तीक है तो हम वन काउंट कर लेंगे वन को कैल्कुलेटर से करते हैं काउंट कर देखें के वन मंटिप्लाइब और सुरी वन मंटिप्लाइब और जीरो पॉइंट जीरो फाइव यानिके यह इसका जो है वो साइज है है में अब इसका देख चेक करते हैं अब इसको सीधा रखा और सबसे पहले हमने इसको इस तरी के से रखा और अब अंदर की तरफ इसको ले गए जहां तक ही जाता है सुरी इसका इस तरी के से मैंने इसको कर दिया अंदर तक इसके लिए गया और यहां पर राद लॉक कर दिया इसको इसको इसका आप जाए और टेफ पार्ट चेक करेंगे यह यहां तक हो गया तो इसी तरी के से हम इसको चेक करेंगे इसका देगे इस तरी के समय नहीं है अब बिल्कु सीधे है इसके बाद आप इसके देखते हैं इसका बनता है जीरो के बाद अगर आप देखें तो इसकी बनती फॉर्टी जीरो बिल्कुल जीरो बिल्कुल मैश नहीं कर रहा है ये वह गया आप 2454 वइन 42 43 और 44 54 इमें मुस्ट का ऑगया और अब हम जाए वह वैल्यूठ को सीपाइव जान के बाद वल्यू वैलू कर गलकुलेट करते हैं तो वह आ रही है कि यह साथ की वेल्यू बिल्कुल मेच कर रही है कि यह यह लकीर बिल्कुल मेच कर रही है वालके अ ये नो की लकीर पिलकुल 100% इसके साथ मेच कर रही है तो हम इसी को लेंगे और एक दो टीन चार पाँच छे साथ आठ नो तस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला सत्रा सत्रा इसके जो है वह इनर पॉइंट्स हो गये तो हम यह सत्रा लिख लेते हैं और अब सत्रा को जो है वह डिवाइट करेंगे जिए पंट जिरो पैसे अब गया अब गया कि अब गया तो यह आगया जीरो पॉइंट फाइज यानिकर इसका जो साइज है वह है 44.85 अब आगे लिए दोस्तों आपको भी ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी प्लीस सब्सक्राइब और शेर करें इस वीडियो को थेंक्यू फोर वाजिगे अ